तीन भाभियों की एक ननद। आशा और विनोद के तीन बेटे और एक बेटी थी। आशा ने अपने चारों बच्चों की शादी कर दी थी और उसके चारों बच्चे अपनी अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश हैं। विनोद की सरकारी नौकरी थी, जिस वजह से वो आशा के साथ अपने अलग छोटे घर में रहा करता था। बहुत जल्द विनोद की रिटायरमेंट हो जाती है।
लो आशा, हो गई मेरी रिटायरमेंट, अब तो तुम खुश हो ना?
<laughs> सही कहा आपने, आज मैं बहुत खुश हूँ। अब हम अपने बच्चों के साथ रह सकेंगे, अपने उसी पुराने घर में। <laughs> मैं तो सोच रही हूँ कि मैं अपने तीनों बेटे राम, अनुराग और अमित को भी अभी फ़ोन करके बुला लूँ, क्योंकि अगले हफ़्ते आपकी रिटायरमेंट की पार्टी जो है।
अरे बेटों के प्यार में कहीं बेटी को ना भूल जाना। <laughs> तुम सभी बच्चों को फ़ोन करके बुला लो, हम सब अपने पुराने घर में रहेंगे एक साथ मिलकर।
नौकरी और शादी के बाद आशा के तीनों बच्चे अलग अलग रहा करते थे, पर आशा और विनोद एक साथ रहते थे क्योंकि विनोद की सरकारी नौकरी थी, जिस वजह से उसका अक्सर ट्रांसफ़र होता रहता है। पर रिटायरमेंट के बाद आशा अपने सभी बच्चों के साथ मिलकर रहना चाहती थी और इसीलिए वो अपने सभी बच्चों को फ़ोन करती है। प्रिया बेटा, याद है ना, अगले हफ़्ते तेरे पापा की रिटायरमेंट पार्टी है, तो आ रही है ना दामाद जी के साथ?
माँ, तुम ये कैसी बात कर रही हो? मैं तो बहाना ढूंढती रहती हूँ आपसे और पापा से मिलने का। इसी बहाने इस बार मैं अपने भाइयों से भी मिल लूँगी। वैसे भी काफ़ी समय हो गया है भैया भाभी से मिले।
सही कहा प्रिया बेटा, लास्ट टाइम तेरी शादी में ही तो पूरा परिवार इकट्ठा हुआ था। अच्छा तुझे पता है, तेरे पापा के रिटायरमेंट के बाद तेरे पापा और मैं तेरे तीनों भाइयों के साथ अपने पुराने वाले घर में रहेंगे।
वाह माँ, ये तो बहुत अच्छी बात है। काश कि मैं भी रह पाती।
<laughs> आते जाते रहना बेटा। अच्छा अभी रखती हूँ, तेरे भाइयों को भी फ़ोन करके बताना है ना, ताकि सब समय पर आ सके। अब आशा प्रिया का फ़ोन रखकर अपने तीनों बेटों को फ़ोन करती है। आशा और विनोद ने ये पार्टी अपने पुराने घर में रखी थी, जहाँ उसके बच्चों का बचपन गुजरा था। सभी बच्चे समय पर आ जाते हैं और पार्टी को बहुत एंजॉय करते हैं। पार्टी खत्म होने के बाद पूरा परिवार एक साथ बैठकर पुरानी बातों को याद करता है और तभी आशा अपने बच्चों से कहती है,
कैसे समय बीत गया कुछ पता ही नहीं चला। मेरे बच्चे बड़े हो गए, उनकी शादी हो गई। <laughs> एक माँ बाप का बस एक ही सपना होता है कि वो मरते समय अपने बच्चों के साथ रहे।
माँ, आप ऐसी बातें क्यों कर रही हो? अभी आपको और पापा को बहुत जीना है।
हम जानते हैं राम बेटा, इसीलिए तो तुम्हारी माँ ने और मैंने फैसला लिया है कि अब से हम सब इसी घर में एक साथ रहेंगे पहले की तरह।
अब जैसे ही विनोद की तीनों बहू सपना, कोमल और अंजलि ये बात सुनती हैं तो वो तीनों एक साथ रहने से मना कर देती हैं और बहाने बनाने लगती हैं।
माँ पिताजी एक बार ये फैसला लेने से पहले हमसे पूछ तो लेते। हाँ माँ, दीदी बिल्कुल सही कह रही है। आप तीनों ने सोच भी कैसे लिया कि हम अपना काम छोड़कर यहाँ आएंगे? आप जानते ना हम लोग दूसरे शहर में सेटल हो चुके हैं।
बहू, राम और अनुराग का तो अपना खुद का बिजनेस है और दोनों भाई का बिजनेस इसी शहर में है। तुम दोनों को यहाँ रहने में कोई दिक्कत नहीं है और अमित को तो अभी अभी नौकरी लगी है और उसके बॉस ने तो उसे ऑफर भी दिया है इसी शहर में रहने का, फिर दिक्कत क्या है?
माँ, दिक्कत यह है कि अब हम तीनों भाई बड़े हो गए हैं, हमारी अपनी खुद की फैमिली भी है। इतना बड़ा परिवार, माफ़ करना, पर अब एक साथ नहीं रह सकता।
और माँ जी, हम छोटे शहर में नहीं रह सकते। अगर आप दोनों अपने बच्चों के साथ ही रहना चाहते हो तो ऐसा कर सकते हैं कि एक महीना आप राम भैया के घर रह लो और एक महीना मेरे घर।
भैया भाभी, ये आप दोनों क्या बोल रहे हो? माँ पापा हमेशा साथ में रहें और आप उन्हें अलग करने की कोशिश कर रही हो। प्रिया दीदी, आखिर दीदी ने गलत ही क्या कहा है, बिल्कुल सही कह रही है। भला कोई एक जना दोनों की जिम्मेदारी कैसे उठा सकता है?
और हम सब इस छोटे शहर में नहीं रह सकते। अपने भैया भाभी की ऐसी बातें सुनकर प्रिया को बहुत गुस्सा आता है और वो फैसला लेती है कि अपने माता पिता को वो अपने साथ रखेगी।
भैया भाभी, अगर आप दोनों माँ पापा को एक साथ नहीं रख सकते तो मैं रखूंगी माँ और पापा को अपने साथ। उनकी जिम्मेदारी मैं लेती हूँ, पर मैं अपने माँ पापा को कभी अलग नहीं होने दूंगी।
प्रिया, ये तुम्हारे घर की बात नहीं है, इसलिए तुम हमारे घर के मामलों में दखल अंदाजी मत ही दो। और वैसे भी ये घर की बात है, घर की इज्जत घर में रहे तो ज्यादा अच्छा है। अगर रिश्तेदारों को पता चलेगा तो सब क्या बोलेंगे? बहू बेटों ने अपने सास ससुर को घर से निकाल दिया, इसलिए बेटी ने अपने घर में जगह दी।
अब बेटे को बेटे होने का फर्ज नहीं निभाना तो बेटी को ही अपना फर्ज निभाना पड़ेगा ना। प्रिया, बात को समझो, तुम मम्मी जी और पापा जी को अपने साथ अपने ससुराल में नहीं ले जा सकती। कभी सोचा है तुम्हारे ससुराल वाले क्या सोचेंगे? मेरे ससुराल वालों की चिंता आप सब मत करो।
प्रिया अपने भैया भाभी के फैसले के खिलाफ हो जाती है और उनसे अपने माता पिता के लिए लड़ाई करने लगती है। अपने बच्चों के बीच झगड़ा देखकर आशा को जरा भी अच्छा नहीं लगता और वो अकेले में जाकर विनोद से कुछ बात करती है। विनोद जी, मैंने तो कभी नहीं सोचा था कि हमारे बच्चे आपस में इस तरह से हमारे लिए लड़ाई करेंगे। इन्हें आपस में लड़ता देख मुझे बहुत दुख हो रहा है।
आशा, तुमने सुना नहीं हमारे बेटे बहू ने क्या फैसला लिया? क्या हम अपने बेटे बहू के लिए बोझ हैं?
मुझे अपने बेटे बहू का फैसला मंजूर है, पर मैं अपनी बेटी पर बोझ नहीं बन सकती।
और गलती क्या है इसमें? आखिर अब हमारे बच्चों की भी अपनी फैमिली है, वो हम दोनों का ख्याल एक साथ नहीं रख सकते। एक महीने आप राम के पास रहना और मैं अनुराग के पास, फिर अगले महीने मैं अमित के पास चली जाऊंगी और आप अनुराग के पास आ जाना। कम से कम हम अपने तीनों बेटों के साथ रह तो पाएंगे।
आशा के कहने पर विनोद उसकी बात मान जाता है और कुछ देर बाद बाहर आकर विनोद अपनी बेटी को समझाता है और तीनों बेटों को अपना फैसला सुनाता है।
मैंने और तुम्हारी माँ ने फैसला ले लिया है कि हम कहाँ रहेंगे और किसके साथ रहेंगे।
पापा, मैं जानती हूँ आपने बिल्कुल सही फैसला लिया होगा। अब आप दोनों मेरे साथ चलिए, कोई ज़रूरत नहीं है ऐसे बेटों के साथ रहने की।
नहीं प्रिया बेटा, अब तेरा अपना अलग घर परिवार है, वो तेरा ससुराल है, हम तेरे साथ नहीं चल सकते। इसलिए हमने फैसला लिया है कि हम तेरे भाइयों के साथ रहेंगे।
माँ, आप ऐसा फैसला कैसे ले सकती हो? क्या आपने सुना नहीं भैया भाभी ने क्या कहा? वो आपको और पापा को अलग कर रहे हैं। पापा, माँ को समझाइए ना।
प्रिया बेटा, मैंने तुम्हारी माँ को समझाने की बहुत कोशिश की, पर अब तुम्हारी माँ का यही फैसला है तो मेरा भी यही फैसला।
माँ, ये सही नहीं है।
यही सही फैसला है बेटा। अब तू अपने ससुराल जा सकती है, हमें अपने बेटों के साथ जाना है। राम बेटा, हमें तुम तीनों का फैसला स्वीकार है।
ठीक है, फिर एक महीने पापा मेरे साथ रहेंगे और आप अनुराग के साथ रह लेना। अच्छा, आप जल्दी से सामान पैक करिए क्योंकि मेरा बहुत नुकसान हो चुका है, मैं अब और नुकसान नहीं झेल सकता। चलिए जल्दी से घर चलना है।
अपने माता पिता का फैसला सुनकर अब प्रिया के दिल को बहुत ठेस पहुंचती है। वो वहां से रोती हुई अपने ससुराल चली जाती है, तो वहीं आशा अपने दूसरे बेटे अनुराग के साथ उसके घर चली जाती है और विनोद अपने बड़े बेटे राम के साथ।